नमस्कार न्यूस पियार में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रीती जहाँ आद चार जून है बात करते जार्खन की प्रमुख पांच खबरों के बारे में पहली खबर है पर्यावरन दिवस पर ऑनलाइन प्रतियोगिता का आयोजन जागरु कर्मी को पुरुस्क्रित करेंगे बीएसल हर वर्स पांच जून को विश्व पर्यावरन दिवस मनाया जाता है हर साल की तरह इस साल भी बीएसल पर्यावरन दिवस से सम्मंधित कई प्रति औंलाइन आयोजित किये जाएंगे ब्यएसल द्वारा मुख्य रूप से दो प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया है पहले प्रतियोगिता में है refere oynut Two स्पल्सक्रृत प्रहाज़ के लिए होगी बढते हैं अगली ख़बर की ओड दो दसक से बंद Company Incab Industry Limited के खुलने की संभावना बढ़ी NCLAT ने दिवालिया घोशित करने का आदेश किया रद दरसल अप्रैल 2000 से बंद Incab Industry Limited को दिवालिया घोशित करने के आदेश को National Company Law Applied Tribunal ने रद कर दिया आज सुबा साड़े दस पजे नैस्टनल कंपनी लौ अपिलियट ट्रिबूर्नल के चेर्मैन ने अपना फैसला सुनाया इस फैसले से केबुल कर्मचारियों में काफी खुसी की लहर दोड़ गई एक बार फिर से केबुल कंपनी के खुलने की संभावना बढ़ गई है कमी के कारण मंदाद निया जो इस्थित स्वास उपकेंद्र का संचालन 35 वर्षों से नीजी मकान में चलाया जा रहा है उपकेंद्र को अब तक अपना सरकारी भवन नसीब नहीं हो पाया भवन के आभाव में मरीजों का इलाज और महिलाओं को प्रसव कराने में काफी परिसानी हो रही है महिलाओं को प्रसव के लिए इटखोडी चौपारन और हजारी बाग जाना पड़ता है जिससे उन्हें आर्थिक नुकसान उठाना पर रहा है इसके अलावा स्वास कर्मियों को कागजाद व स्वास्त उपकरन में रख रखाओं में भी काफी दिक्कत हो रही है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर एक दिन में 190 लोगों ने कौनबेगी गाओं में ली वैक्सीन बनाया रिकॉर्ड जिला के कौनबेगी गाओं में 190 लोगों का वैक्सीनेशन किया गया जो जिला के किसी गाओं में एक दिन का सरवाधिक वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड है कौन बेगी गाउं में युवा वेग्यानिक डॉक्टर सिधात प्रशाद के वैक्सिन लेने के बाद से ही गाउं और आसपास के लोग कुरोना का टीका लेने के लिए आगे आने लगे कौना संक्रमन की रफ्तार कम होते ही ट्रेनों में बढ़ी यात्रियों की भीर अब राची से मुंबई का सफड होगा असान दरसल राची से मुंबई जाने वाली यात्रियों की वेटिंग लिस्ट लंबी होती जा रही है इसे देखते हुए रेलवे ने हटिया से मुंबई के लिए स्पेसल ट्रेन चलाने का निर्णे लिया है इंडियन रेलवे के अधिकारी ने बताया कि बढ़ती भीर को देखते हुए हटिया छत्रपती सिवाजी महराज टर्मिनल हटिया सापताहिक सुपर फास्ट स्पेसल ट्रेन एक 11 जून से चलाई जाएगे चारखन के प्रमुक खबरों में बस इतना ही बाकी के खबरों के लिए देखते रहे न्यूस पियार